कि अधर आख अगया है असालम्रीकुम जुर्मु आख फंडमेंटल व प्रिद्नोमेट्री चेप्टर नुमर 9 है और 9.2 हम तो के साथ रंड लगें इससे पेले हम देखते हैं कि निम्हेंटिक फॉंक्शन के साइंस या उप्षा होती है इसे टॉपिक हम यह पहले तीन तो सबसे पहले हम दोग करेंगे science of trigonometric functions then हम दोग 9.2 के first two questions को attempt करेंगे जी students तो अभी आप देख सकते हैं कि trigonometric functions में हमने क्या decide कि है हमने क्या बनाया था हम दोग गाया था है कि इसको चार coordinates होते हैं ठीक है तो यहां पर इसको quickly discuss करते जाते हैं और अपने topic की तरफ में देखिए यह मरपस basically अगर हमर पास function जो है जो एंगल है वो फर्स quadrant के अंदर हमर पास इतने भी functions बनते होते हैं like sign theta क्या था sign theta होता है y over r cos theta क्या होता है x over r और tangent क्या होता है tangent हमार पास होता है y over x ठीक है यह तीनों हमर पास functions बनते होते हैं, तो अब y over x, अब देखें ये basically positive x axis है और positive ही y axis है, ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी combination बनेगी वो सारे की सारे positive क्यों होगे, देखें, positive x axis, positive y axis, तो r भी में है positive बात है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि यहाँ पे हमारे पास all positives दोंगे, सारे की सारे functions जो हैं वो positive डानेगी, next देखें, next अगर हमारे पास यहीं angle जो है, वो second quadrant के अंदर लाय करते हैं, ठीक है, second quadrant के अंदर अगर लाय करना, चार्ट करते हैं, तो साइन हमारे पास क्या है, sin θ़ पास क्यों हता है, y over r, ठीक है, और cause हमारे पास क्या होता है, x over r और tangent हमारे पस क्या बनेगा y over x जी बच्चो अब यह देखिए अगर हमारे पस angle लाय कर रहा है second quadrant के अंदर अब देखिए यहाँ पे positive y x और negative x देखिए ठीक है अब देखिए इनके अंदर x कहाँ पे count हो रहे है sine के अंदर कोई x की value नहीं है it means कि यहाँ पे sine positive होगा sine theta यह positive होगा देखिए cos के अंदर negative आ रहे है so it means कोई भी negative होगा और tangent, tangent में भी x है और tangent भी negative होगा तो यहाँ पे सिर्फ sine positive होगा अब देखिए वहीं अगर third quadrant के अंदर angle यह angle लाय करता है यह third quadrant के अंदर तो यहाँ पे देखिए negative y axis और negative x axis इसका मतलब यह होगा कि देखिए जहाँ पे y है वो वाली भी negative आएगी जहाँ पे x है वो वाली भी negative आएगी कहाँ पे positive बनेगा यह वाली देखिए minus y over minus x minus से minus cancel so tangent जो होगा यहाँ पे third quadrant के अंदर tangent जो होगा यह positive होगा 10 positive okay so यह है fourth quadrant अधिकी fourth quadrant के अंदर x positive है y negative है तो y वाली जो भी terms होगी वो negative होगी जहाँ पे x होगा वो positive होगा यहाँ से हम देख सकते है कि जो cause है cause x over r होता है ठीक है इस मेंस कि fourth quadrant के अंदर cause positive है ठीक है इस तरह से हमारे जो coordinates हैं या angles हैं उनकी signs करते होते हैं first quadrant के अंदर अगर lie कर रहे होगे तो हमारे सारे कि सारे angles जो है वो positive होगा ठीक है second के अंदर क्या होगा sign positive third के अंदर 10 और four के अंदर जो होगा cause positive होगा question number one देखें question number one के अंदर हमने बताना है find the signs of the following angle अब दीके पहला angle अमरे पसके हैं पहला है sign पहला में पसके हैं पहला में पसके हैं पहला में पसके साइन वन सिस्टी ठीक है अब साइन वन सिस्टी गेस करें कहां पर होगा first quadrant तक 90 degree होते है 90 के बाद जो second quadrant है 90 तो 180 है तो यह 90 to 180 के बिख्रीन है तो यह कौन सा quadrant होगा यह होगा second quadrant और हमें पाथ है second quadrant के अंदर जो sign होता है sign angle का sign होता है वो क्या होता है वो positive होता है तो हम यहां पर लिखेंगे lies in second quadrant ठीक है lies in second quadrant so its sign is positive right next week next अमारे पर स्क्या है next अमारे पर से cause 190 cause 190 degree अब जेकि cause 190 कहां पर होगा first quadrant होगा 0 to 90 ठीक है 90 to 180 180 to 270 तो यह जो अमारे पर लाये कर रहा होगा यह third quadrant के अंदर lies in third quadrant और third quadrant के अंदर cause क्या होता है 3rd quadrant के अंदर पॉसिटिव होगा, इस अंगल की वल्यू भी पॉसिटिव भी आएगी, ठीक है? नेक्स देखिए, नेक्स हमार पास है 10 10 115, 115 तो 10 115 कहां पे होगा? 2nd quadrant, तो लाइज इन 2nd quadrant और वेल, आंद साइन क्या होगा इसका? 2nd quadrant के अंदर साइन पॉसिटिव होगा, इसके बाद हमार पास है secant 245 secant 245 degrees, secant किसका inverse होता है? secant होता है, cos का inverse, ठीक है? तो जहां पे cos positive, वहां पे secant पी positive 245 कौन से quadrant के अंदर लाए कर रहागा? 180 to 270, ठीक है? तो लाइज इन 3rd quadrant तो यह क्या होगा? positive होगा, ठीक है? next हमारे पास क्या है? next हमारे पास आएगा जो secant ठीक हो गया, lies in next हो गया, next हम देखें next हमारे पास क्या है? next हमारे पास है cot cot 80 degree, ठीक है? अब cot 80 degree यह कहां पे लाए कर रहा होगा? । कॉट 80 डिगरी यह लाए कर रहा होगा फर्स कोर्टन में और फर्स के अंदर जो है वो सारे के सारे पॉसिटिव होते है तो यह आ गया पॉसिटिव ठीक है, नेक्स लेखते है सरी, यहाँ पर कॉज है, कॉज यहाँ पर नेगेटिव बने गा नेक्स देखते हैं, नेक्स हमारे पास क्या आते हैं, नेक्स हमारे पास आएगा साइन, कॉसिकेंट 297 यह भी नेगिटिव बनेगा, कॉस 4 के अंदर पॉस्टिव होत है, तो साइन 297 297 कहां पे लाए कर रहा होगा, यह करेगा 4th quadrant के अंदर और यह basically sign का inverse है, तो lies in 4th quadrant और 4th quadrant के अंदर क्या होता है, 4th quadrant के अंदर यह negative होगा ठीक है, इस तरह से हम लोग पहला question जो है, इसके solve चर लेंगे हमने आपे sign बताने तो, कि 1st quadrant के अंदर है, sign क्या होगा 2nd quadrant के अंदर है, तो sign क्या होगा basically mcp based question है, तो इसका होग इसका होगा जी students, question number 2 देखें, question number 2 के अंदर हमारका mcp based question है, fill in the blanks हमने filter sign बताना है, इसका sign क्या होगा like question number 2 को sign क्या है, 3 का क्या sign question 1 देखें, sign minus 310, ठीक है, अब देखें, sign minus 310 यह कहां पे लाए कर रहा होगा, 4th quadrant के अंदर sign बताना है, वोग नेगेटिव होगा ठीक है, next देखें, next हमारे पास है cosecant minus 75 cosecant minus 75 अब cosecant minus 75 cosecant sin का inverse होता है, ठीक है, और यहाँ पे क्या बनजेगा, यह 75 तो यह हमारे पास आ जाएगा positive first quadrant बनेगा तो इहाँ पे positive ठीक है, next देखें next हमारे पास क्या है, next हमारे पास आएगा next देखें, next हमारे पास आएगा cot minus 137 cot minus 137 अब 137 degree कहा पे लाए कर रहा होगा, 137 लाए कर रहा होगा, second quadrant के अंदर cot level negative होता है यह negative और यह बन जेगा, negative cot 137 next पास देखें, next हमारे पास है 10 minus 182 minus 182 अब देखें 10 minus 182 यह कहाँ पे लाए कर रहा होगा यह लाए कर रहा होगा 14 जो है, वो अपने negative को बाहर evolve कर लेता है, तो यह आज़ेगा 182 next हमारे पास है, cosec minus cosec minus 15 तो cosec भी अपने sign को बाहर evolve कर लेता है, तो यह आज़ेगा minus cos second 15 यहाँ पे आपने एक बात note करनी है कि यह just cause है, cause अपने sign को खतम करनेता होता है, like cause के angle में अगर negative sign होगा तो उसका answer positive होगा और इसके लावब attain और sign के अदर negative होगा तो वो बाहर angle sign जो है वो बाहर आज़ेगा, ठीक है? question number 3 को भी हम इसी video के अंदर हम cover करेंगे thank you this question है तो इसको भी मनदवन हम solve करते जाते हैं, देखिए पहला हमारे पास है हमने बताने है के terminal arm होगी और terminal rage होगी वो किस coordinate के अंदर like कर रही होगी अब देखिए पहला हमारे पास है sin theta less than 0 sin theta less than 0 and cause greater than 0 ठीक है? इसका मतलब है कि sin negative है cause positive है तो यह एक ही coordinate हो सकते है cause कहां पर positive होता है cause force coordinate के हमें positive होता है इसका answer हमारे पास क्या बनेगा force coordinate ठीक है? next देखिए, next हमारे पास है cot greater than 0 cot theta greater than 0 and cosecant theta greater than 0 देखिए, cot भी 0 है cosecant भी 0 है means कि यह tan का inverse है so tan greater than 0 means positive है cosecant sin का inverse है ठीक है? तो वह भी greater than 0 positive है तो यह दोनों कहां पर positive हो सकते है only in first coordinate ठीक है? next देखिए, next हमारे पास है tan less than 0 and cos theta greater than 0 cos greater than 0 and tan less than 0 है देखिए, tan negative है cos positive है cos कहां पर positive है? fourth quadrant के अंदर cos positive है next part देखिए, next हमारे पास है secant less than 0 secant theta less than 0 और sin theta greater than 0 ठीक है? sorry, sin भी less than 0 है ठीक हो गया अब देखिए, second नेगेटिव में है साइन भी नेगेटिव में देखिए, cos भी नेगेटिव साइन भी नेगेटिव नेगेटिव हो तो third कहां से positive होता है tan positive होता है ठीक है? और tan हमेशे कहां से positive होता है? यह first में यह third में ठीक है next देखिए, next नमारे पर से cos greater than 0 cos theta greater than 0 and sin sin theta less than 0 अब देखिए, sin negative हो है, cos positive cos mean tan tan कहां से positive होता है third coordinate ठीक है? last part देखिए, cos cos theta greater than 0 and 10 theta जो है less than 0 यह कहां पर होगा? यह होगा first coordinate ठीक है इस तरह से हम लोग mcp based questions है ठीक है? हमने जस उनकी values देखनी है और हमने coordinate करने की काम तो आज की class खतम होती है आज हमने 9.2 के पहले 3 basic questions ही है mcp के हवारे से बड़े important है ठीक है और उमीद है आपको समझ आगी होगी further इसके है आप इस इडियो को दोबारा देख सकते हैं otherwise आप आप के तूस अपने questions को raise कर सके है और इसके answers आपको मुझे है खalgला नबोत के आप केह एलड़े आपञा झाल झाल